Roll sir.
अस्सलाम वालेकुम व जूले। सबसे पहले मीडिया का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप लोग आज हमारे शॉर्ट नोटिस पे फिर हमें कवर करने के लिए आज यहाँ पहुँचे हैं। आज बेसिकली हमें दो केस एफआईआर्स के बारे में आपको बताना है, करगिल की आवाम को बताना है। फर्स्ट केस है FIR number 50 under section 366A IPC। ये एक माइनर लड़की का किडनैपिंग का केस है, जिसमें हमें खबर मिलती है कि एक छोटी बच्ची, उसके पेरेंट्स हमें इंफॉर्मेशन कंप्लेंट देते हैं कि एक छोटी बच्ची हमारी जो है वो काफ़ी टाइम से घर नहीं आई है, वो कहीं गायब हो गई है, वो अचानक से मिल नहीं रही है। तो इस केस में SHO Kargil under the supervision of ASP Kargil Iftikhar साहब केस को रजिस्टर करते हैं और उसके बाद रिकॉर्ड टाइम में, ये आप लोगों को बताना बड़ा ज़रूरी है कि आज Kargil Police काफ़ी मेहनत से, काफ़ी अच्छे तरीके से रिकॉर्ड टाइम में और within 2 hours, not even 2 hours, within 2 hours जो है इस लड़की को रिकवर करती है। एक लड़का है जिसका नाम फैज़ अली है, सन ऑफ मोहम्मद हुसैन, ये तुमेल कॉलोनी कारगिल का रहने वाला है। ये लड़के ने इस लड़की को ज़बरदस्ती अबडक्ट किया था, तो ये लड़की इसके पोजेशन से हम रिकवर करते हैं टाइमली विदिन 2 आवर्स और सेफली जो है उसके पेरेंट्स को हैंड ओवर कर पाते हैं। और ये लड़का अभी हमारे इस केस FIR number 50 में अरेस्टेड है, ये पुलिस रिमांड में है फ़िलहाल। एक तो ये केस है। दूसरा केस है हमारा जो काफ़ी बड़ी हमें कामयाबी मिली है Kargil Police को recently, that too under Kargil Police Station। ये है case FIR number 53, case FIR number 53 under section 409, 411 IPC। इस केस में पुलिस स्टेशन को खबर मिलती है कहीं से कि ऐसे ऐसे कहीं पे कुछ इलीगल सामान रखा गया है, कुछ सामान जो है वो प्राइवेट रिटेल मार्केट में बेचने की कोशिश की जाएगी, जो शायद गवर्नमेंट को या किसी और ऑर्गेनाइजेशन को या हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस में से किसी को जो है बिलोंग करता है, ऐसी खबर हमें मिली। जिस खबर के बनिस्बत ASP साहब के सुपरविजन के अंडर हमने टीम बनाई और SHO Kargil के साथ SHO Kargil मंजूर साहब अपनी टीम साथ में ले गए हैं PS Kargil से। एक्स्ट्रा नफरी जितना हमें चाहिए था वो सब लेकर हमने कुरबा थांग के पास एक जॉइनरी मिल है, जहाँ पे हमने रेड की। जहाँ रेड करने के बाद हमें आप लोगों को बताते हुए काफ़ी खुशी होगी कि ऑलमोस्ट 150 से ज़्यादा बैग्स ऑफ राइस, राइस के FCI के बैग्स, FCI ठप्पा लगा है उनके ऊपर, तो ये बैग्स हमें मिले हैं। ऑलमोस्ट 75 क्विंटल्स ऑफ राइस जो है ये वहाँ पे जमा करके रखा था इलीगली। तो ये देखने की बात है कि ये राइस कहाँ से आया, किसने लाया, कौन से गवर्नमेंट स्टोर से ये ऐसे सप्लाई हुआ। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए अभी इन्वेस्टिगेशन प्रिलिमिनरी स्टेज पे है, नेसेंट स्टेज पे है, बट इस चीज़ से शाया हुआ कि ऐसी चीज़ें भी कारगिल में हो रही हैं। इसके साथ साथ 8 से 10 डीजल के बैरल्स मिले वहीं पे, और तीन केरोसिन के बैरल्स मिले और काफ़ी सारे खाली बैरल्स भी मिले, जिससे पता लगा कि ये ऑलरेडी काफ़ी सारा इन्होंने रिटेल मार्केट में सेल कर चुके थे। तो ये काफ़ी आंख खोलने वाली बातें हैं कि ये ऐसी चीज़ें भी कारगिल में हो रही हैं। ये तो बहुत बड़ा थेफ्ट है, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी का थेफ्ट है, गवर्नमेंट गरीब लोगों का जो गवर्नमेंट की तरफ से चावल जो राइस आता है उसकी थेफ्ट है। बीपीएल फैमिलीज़ यहाँ तरस रही हैं और ये सब हो रहा था। तो ये हम समझते हैं कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस कारगिल की बहुत बड़ी कामयाबी है कि ये हमें टाइमली इन्फॉर्मेशन मिली और उस पर प्रॉपरली एक्ट करके हमने जो है सक्सेसफुली ये रेड की और सक्सेसफुली सारा सामान जो है सीज़ कर पाए। इसमें दो बंदे अरेस्टेड हैं, एक मोहम्मद हादी जो स्टिकचे के रहने वाले हैं और दूसरे मोहम्मद हुसैन जो गुंड मंगलपुर के रहने वाले हैं। दोनों दोनों गवर्नमेंट मुलाजिम भी हैं। तो इनका रोल कितना है और इनके साथ आगे कौन कौन इसमें वाबस्ता है, डायरेक्ट किसी गवर्नमेंट एंटिटी के साथ, किसी सिक्योरिटी एंटिटी के साथ ये इन्वॉल्व हैं या इन किसी बीच में मिडल मैन है, ये सब देखने की ज़रूरत है। ये अभी रिसेंटली बस अभी मटेरियल सीज़ हुआ है, केस रजिस्टर हुआ है, तो इसमें प्रिलिमिनरी इंक्वायरी अभी चल रही है। इसमें जैसे जैसे फर्दर इंक्वायरी चलेगी, जैसे जैसे फर्दर इन्वेस्टिगेशन होगी, तो इसमें फर्दर एक्स्ट्रा अरेस्ट भी एक्सपेक्टेड हैं करने, जो हमें लगता है कि इसमें शायद मोस्ट प्रोबेबली होंगे, क्योंकि जो चेन है वो जब जहाँ तक लास्ट तक जाए पहुँचेंगे हम उस चेन को फॉलो करते हुए, वो हम कोशिश करेंगे, Kargil Police पूरी कोशिश करेगी पहुँचने की। Thank you so much. जी।
सर, इससे पहले और एक केस आया था सर, कोरबथांग अंदो लैंड डिस्प्यूट को, जिसमें पाँच छः लोगों का नाम आया है और एफआईआर भी ऑलमोस्ट हो चुका है सर। एमपी लद्दाख की जानिब से भी प्रोटेस्ट वगैरह हमें देखने को मिले, तो इसमें बिल्कुल मेंशन किया है नासिर मुंशी का नाम और उसके साथ और कुछ पाँच छः बंदे भी हैं सर।
जी, जी।
तो ऐसे केस अगर हम देखा जाए तो करगिल में कई केसेस हैं सर, तो क्या लद्दाख पुलिस सिर्फ यही छः तक महदूद रहेगा कि बाकी इसमें तो बहुत बड़ा चेन हमें देख रहे हैं सर, और काफ़ी कंप्लेंट भी हमें देखने को, जिसमें लैंड इंक्रोचमेंट है, हाईवे इंक्रोचमेंट है और इस तरह की के बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। तो Kargil Police कितने हद तक तैयार है?
देखिए, इस जो आपने केस छेड़ा, ये केस नंबर 43 है। ये केस जो है दो प्राइवेट पार्टीज़ के बीच में है। इसमें बेसिकली एक प्राइवेट पार्टी एलेज कर रही है, कंप्लेंट उन्होंने दी है कि मैं कभी ना कोर्ट में गया हूँ, ना रेवेन्यू डिपार्टमेंट में गया हूँ, बट मेरी ज़मीन की इन्होंने रजिस्ट्रीज बनाई हैं, मेरी ज़मीन जो है सेल की गई है इलीगली। उसमें उन्होंने छः सात अक्यूज़ के नाम दिए हैं। उसमें भी वी आर एक्सपेक्टिंग कि फर्दर लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे, कैसे गवर्नमेंट में ऐसा चीज़ हो गया, कैसे कोर्ट में ऐसी चीज़ हो गई, ये देखने की ज़रूरत है। ये अभी इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल नेसेंट स्टेज पे है उस केस की। इसमें मैं आपको इस टाइम सिर्फ ये बता सकता हूँ कि ऑनरेबल हाई कोर्ट की तरफ से इसको केस को ना प्रोसीड करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन ना प्रोसीड करने के लिए फ़िलहाल उन्होंने एक इंटरिम ऑर्डर लाया है। तो नेक्स्ट हियरिंग अगस्त में है। We will be filing a review for it.
तो जैसे ही रिव्यू करके उसके बाद फिर से एक इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होगी, तो इसमें जो भी फर्दर होगा वो होना ही होना है। ये इसमें लैंड माफिया का रोल है या इसमें पर्सनल दो पार्टीज़ की आपस में खाली गेम है, या जो भी इसमें जैसे भी इन्वॉल्वमेंट है वो आपके सामने आएगी।
कोई पॉलिटिकल प्रेशर या रिलीजियस प्रेशर?
नहीं, अभी फ़िलहाल हमें कोई पॉलिटिकल, कोई रिलीजियस प्रेशर नहीं है किसी भी साइड से, ना जो एक्यूज्ड के नाम दिए गए हैं एज़ पर the complainant उनकी तरफ से भी कुछ नहीं है, और दूसरी रूलिंग पार्टी या कहीं और से भी हमें कोई प्रेशर नहीं है।
सर, खित्ते लद्दाख बिलखुसूस डिस्ट्रिक्ट कारगिल को काफ़ी एक पीसफुल, एक क्राइम फ्री एरिया माना जाता था सर। एक वक्त एक रिकॉर्ड भी था सर, 0% क्राइम हुआ था सर कारगिल में।
जी, जी।
अब बिहार, यूपी, बिहार की तरह भी यहाँ काफ़ी क्राइम्स बढ़ने लगे हैं सर। कल ही आप लोगों ने रेड मारे, उसके अलावा अभी अल्कोहल को लेके भी काफ़ी रेड मारे हैं सर Kargil Police, Ladakh Police ने। तो क्या क्या स्ट्रैटेजीज, प्लानिंग्स लद्दाख पुलिस द्वारा?
देखिए, स्ट्रैटेजीज और प्लानिंग तो हम आपको नहीं ऐसे सामने बता सकते हैं, but this is true कि crime is on rise. ये भी ट्रू है कि डिटेक्शन जो है वो काफ़ी अच्छे से हो गई है। आज टेक्नोलॉजी का यूज़ काफ़ी अच्छा हो गया है। जब से लद्दाख पुलिस बनी है, काफ़ी कुछ जो इन्फ्लक्स है हमारा टेक्नोलॉजी का, प्रिवेंशन और डिटेक्शन की तरफ फोकस चला गया है पूरा। हर बंदे को, हर ऑफिसर को अलग-अलग फील्ड में प्रॉपर ट्रेनिंग दी जा रही है, वो भी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो हमारी कंट्री में है, उनकी तरफ से दी जा रही है। तो जैसे जैसे हमारा अपना बिल्टअप हो रहा है पुलिस का, उस हिसाब से, उसी तरीके से डिटेक्शन भी इंक्रीज़ हो रही है। तो इससे यही पता चलता है कि क्राइम है, डिटेक्ट हो नहीं रहा था पहले, अब डिटेक्शन होने लगी है। तो अब कारगिल के लोगों को भी पता चल रहा है कि ये सब चीज़ें भी एग्जिस्ट होती हैं। आपके माध्यम से मैं ये भी बताना चाहूँगा कि कारगिल में पिछले साल तक जब हम देखते थे तो वुमेन रिलेटेड क्राइम भी बहुत कम था, बट यहाँ डिवोर्स रेट काफ़ी है। तो यहाँ आज की डेट में वुमेन जो है, खासकर जब हमने वुमेन सेल बनाया है और जो टिस का वो बनाया है, टिस का जो आउट डेस्क बनाया है, उन दोनों को यूज़ करते हुए काफ़ी औरतें भी अब हमारे पास अप्रोच करती हैं जस्टिस के लिए। कहीं उनका सिविलियन मैटर होता है तो हम फिर कोर्ट के थ्रू परस्यू करवाते हैं। तो ये चीज़ें अच्छी हैं कि हमारे मुआशरे में जो चीज़ें थी, जो सामने नहीं आ रही थी, बट अब वो सामने आ रही हैं। Time is changing, जैसे जैसे आपने डेवलपमेंट और बाकी चीज़ों में देख रहे हैं चेंज, वैसे क्राइम रिलेटेड भी आपको आगे और ज़्यादा चेंजेस मिलेंगे। जो हमारा आप बता रहे हैं कि रेड्स मारने का with related to alcohol, Dras में हमने काफ़ी अच्छे तरीके से अल्कोहल का एक रेड मार के अल्कोहल पकड़ी थी, 2-2.5 महीने हो गए हैं। उसके अलावा भी अभी इंफॉर्मेशन बेस्ड काम चल रहा है। मोस्ट प्रोबेबली हमारे ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू जो मटेरियल आता है, काफ़ी जल्दी आपको मिलेगा कि उसको भी हम डिकोड करेंगे और उनको भी पकड़ेंगे।
सर, जब से आप as a police chief अगर लद्दाख कारगिल डिस्ट्रिक्ट की बात करें, आपने ज्वाइन की है under the supervision of you sir and Iftikhar साहब, डीएसपी हेडक्वार्टर, वैसे जो कुछ अचीवमेंट अगर आप शेयर करना चाहते हैं।
देखिए, अचीवमेंट्स तो आपके सामने हैं सारी। एक तो ज़ांस्कार केस हम बता सकते हैं आपको कि किस तरीके से वहाँ लॉ एंड ऑर्डर नहीं होने दिया है, कंट्रोल करके रखा है। रिसेंट भी आपने दो कम्युनिटीज़ के बीच में देखा होगा, उसमें भी काफ़ी स्टैंड लेने की ज़रूरत पड़ी, वहाँ डीसी साहब का भी काफ़ी रोल था। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जहाँ लार्जली मेन अगर मकसद आप बोलेंगे कि क्या कामयाबी है, कामयाबी यही है कि करगिल डिस्ट्रिक्ट को पीसफुल रखा गया। उसमें जितनी भी कोशिश हमारी तरफ से हुई, वो कोशिश कहीं ना कहीं सक्सेसफुल हुई है। बी it कोविड नाइन्टीन, आप सेकेंड वेव के टाइम आपको याद है मीनामर्ग हमने किस तरीके से रन किया है, जिसकी वजह से I think Kargil ही एक डिस्ट्रिक्ट थी जहाँ मिनिमम डेथ्स हुई हैं। एक डेथ हुई वो भी नॉन लोकल इंसान की। तो ये काफ़ी सोचने की बात है कि कैसे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस यहाँ पे एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। छोटी छोटी कामयाबियाँ हैं जो हमें देखनी चाहिए। रात दिन मैं आपको कोई दो तीन चीज़ें बड़ी बता दूं, उससे इतना कुछ फ़र्क नहीं। मेन जो चीज़ है वो यही है कि Kargil has been peaceful and it will be peaceful इंशाल्लाह।
सर, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। ये कोई छुपी ढुकी बात नहीं है कि जब से लद्दाख पुलिस यानी यूटी के बाद जब से आपने संभाला है, बहुत अच्छा, लॉ एंड ऑर्डर ही की बात नहीं है, बल्कि क्राइम की बात करेंगे या साइबर क्राइम की बात करेंगे, हर जगह Kargil Police कामयाब हो गई है और पब्लिक को भी कोई शिकायत नहीं है। ये हम मीडिया में आपके चेहरा देख के या पुलिस देख के नहीं बता रहे हैं। तो रिसेंटली सिर्फ एक चीज़ ये है सर, ये जो लैंड माफिया आया है, अब भी कुछ ये लैंड जो है जैसे माइन बाजार में है या कहीं दाएं बाएं है, लोग इलीगल इंक्रोचमेंट कर रहे हैं। अब चूंकि मीडिया का काम आपको पता है, तो उसको रोकने के लिए पुलिस क्या इकदाम उठा रही है?
उसमें देखिए, जो रोड साइड एनक्रोचमेंट है उसमें जो डिपार्टमेंट मेंटेनेंस करता है, हमें उस डिपार्टमेंट के थ्रू कंप्लेंट्स आनी चाहिए, तभी हम उसमें कार्रवाई कर सकते हैं। तो उसमें ऑलरेडी सीसी साहब ने एक बार मीटिंग भी करी है, जब अर्बन लोकल बॉडीज़ के थ्रू स्मार्ट करगिल के बारे में मीटिंग हुई थी, तो उसमें भी क्लियरली मैंने वहाँ सबके सामने ये इशू निकाल लाया था कि आप हमें कंप्लेंट्स दें, we will take action. तो उसमें थोड़ा सा उनकी तरफ से डिले है। आजकल डेवलपमेंट का प्रोसेस चल रहा है, मेन डिपार्टमेंट मेंटेनेंस में आर एंड बी आता है, तो वो शायद थोड़ा सा डिले कर रहे हैं। जैसे ही वो हमें कंप्लेंट्स देंगे, हम उसमें एक्शन लेंगे। जो रही प्राइवेट पार्टी एनक्रोचमेंट की बात, वो तो एज़ पर कंप्लेंट, जैसे ही कोई प्राइवेट पार्टी हमारे पास कंप्लेंट लाएगी, we will take action. जैसे ऑलरेडी आपने देखा, इसमें ये कोई नहीं है कि कोई वीआईपी है तो वो बच जाएगा या कोई भी या आम आदमी है तो वो उसी को पकड़ेंगे, ऐसा आपने देखा अभी तक कहीं पे भी नहीं हुआ है। ना हमने कोई कम्युनिटी सेंट्रिक अप्रोच कभी रखी है और ना हम कभी ये वीआईपी कल्चर वाली अप्रोच रखेंगे। जो भी अक्यूज्ड, जैसे भी हमारे पास कंप्लेंट आएंगी, उस हिसाब से जैसी भी इन्वेस्टिगेशन होगी, वो they will be booked under law.
बस लास्ट क्वेश्चन लैंड इशू को लेके, इसमें हम देख रहे हैं सर कि इसमें, बट not sure sir, इसमें रेवेन्यू के भी इन्वॉल्व हो सकते हैं सर, और साथ ही साथ कोर्ट के भी कुछ एडवोकेट्स के हम नाम इसमें देख रहे हैं सर, तो किस तरह डील करोगे सर लद्दाख पुलिस इस केस को?
जी, जी। देखिए, अब कौन इन्वॉल्व है, रेवेन्यू है, कोर्ट है, आम आदमी है, प्राइवेट पर्सनस हैं, ये मैटर नहीं करता है। अगर कोई गवर्नमेंट मुलाजिम भी है तो उसका नाम है, वो अपनी जगह प्राइवेट पर्सन भी एज प्राइवेट पर्सन ही लिया जाएगा। उस रूल ऑफ लॉ में कोई भी गवर्नमेंट एंटिटी नहीं आ रही है, वो प्राइवेट पर्सन की तरह, एक इंडिविजुअल इंसान की तरह उनका रोल अगर आएगा तो they will be booked under law. अभी जो केस है वो कंप्लेनेंट ने जो आपको नाम ऑलरेडी पता है, जो छः नाम हैं उनके खिलाफ दिया है। बाकी उसमें जो जो जैसे जैसे ऐड होगा इंक्वायरी में, सॉरी इन्वेस्टिगेशन में, वैसे वैसे उनको under section, relevant sections of law book किया जाएगा। अभी फ़िलहाल आपको फिर से बता देते हैं कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने केस को रोकने के लिए, इन्वेस्टिगेशन not proceed करने के लिए कहा है, तो अभी फ़िलहाल वो रुकी हुई है। जैसे हम रिव्यू फाइल करते हैं और उसके बाद hopefully we are hoping, we are positive that ये केस फिर से स्टार्ट होगा और उसमें जो भी जैसे भी बुक किए जाएंगे या जैसे भी सामने आएंगे, जिस जिसके जैसे रोल, वो सब चीज़ें जो हैं वो सामने आप लोगों के सामने भी लाएंगे, करगिल की आवाम के सामने भी लाएंगे और accordingly under section of law वो बुक किए जाएंगे। अब उसमें जो भी जैसे भी निकलता है, we will be following a very professional route about it.
Thank you sir.
Thank you so much. Thank you so much.